फिनगुरु प्लीज हेल्प मी हाँ बोलना, क्या हुआ? मुझे फ्लैट के लिए 25 लाख का लोन लेना है, समझ में नहीं आ रहा 30 साल के लिए लूँ या 20 साल के लिए लूँ। 20 साल के लिए मेरी E M I nineteen thousand three eighty two आ रही है और 30 साल के लिए सोलह हजार छह सौ समथिंग आ रही है और मैं बीस हजार रुपए तक कंफर्टेबली अफोर्ड कर सकता हूँ, तो मुझे क्या करना चाहिए? देख, मेरी बात माने तो तुझे तीस साल का ही लोन लेना चाहिए, उसमें तेरा ज्यादा फायदा है। ऐसा क्यों? मुझे लगा डेट फ्री जल्दी होना बेटर है। देख, बीस साल और तीस साल वाले EMI अमाउंट्स में सत्ताईस सौ पचास रुपए के आसपास का डिफरेंस है। तो अगर तू ये जो डिफरेंस है एस में इन्वेस्ट करता है और अगर तेरा बारह परसेंट का भी जनरेशन होता है वैल्यू का, तो सत्रह साल में ही तू ऑलरेडी प्रॉफिटेबल हो जाएगा तीस साल वाले ऑप्शन में। देख, let's compare option A and option B. Option A is for twenty years, option B is for thirty years. Option A में तेरा EMI है nineteen thousand three eighty two, option B में sixteen thousand six thirty two, difference of सत्ताईस सौ पचास जो तुझे एसआईपी में इन्वेस्ट करना है। सत्रह साल के बाद तेरा टोटल EMI जो होगा, केस ए में होगा thirty nine point five four lakh, case B में होगा thirty three point nine three lakh plus five point six lakh जो तूने एसआईपी में इन्वेस्ट किया होगा। टोटल आउटफ्लो दोनों में थर्टी नाइन पॉइंट फाइव लाख के आसपास होगा। बट केस ए में तेरा प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग सवा छह लाख का होगा, केस बी में सत्रह लाख का होगा। बट जो तू एसआईपी से इनपुट लेगा, जो एसआईपी का ग्रोथ होगा वो होगा साढ़े अठारह लाख, जो तू रिपे कर देगा तो भी तेरे एसआईपी में पैसा बच जाएगा, तेरा केस बी में पूरा EMI चुकता हो जाएगा, लोन खत्म। केस ए में तेरा लोन अभी भी बाकी है। केस वन जहां तू बीस साल का लोन ले रहा है, अभी तुझे तीन साल और चुकाना है। और केस टू में तू ऑलरेडी सब कुछ रिपे कर चुका है, अब जो तेरा इन्वेस्टमेंट होगा वो ग्रो ही होगा एसआईपी से। So it's always better to take a longer loan. फोड़ू। Thanks a lot, I will start following GR Finvisors right away.